Hello student, this is Amit Johari sir from Johari Paathshala. आज हम simpleharmonicmotion में नेक्स्ट स्टेप करेंगे simplependulum. पूरा डिटेल में समझेंगे simplependulum, उसकी प्रॉब्लम्स भी करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि what is simplependulum. तो कोई भी एक सीलिंग से अगर आप, ये सीलिंग का मैं निशान बना रहा हूं, अगर आप एक थ्रेड लटका देंगे और एक बॉब जिसका मास होगा m, एक सीलिंग से मैंने एक थ्रेड लिया हुआ है और उससे एक बॉब लटकाया हुआ है, इसको हम बोलते हैं simplependulum. इस बॉब का एक मास होता है m। इस थ्रेड की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, पहले हम उसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। ये थ्रेड लॉन्ग होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इनएक्सटेंसिबल होना चाहिए, मतलब इनएक्सटेंसिबल का कि ये खिंचे नहीं। अगर ये स्ट्रेच होगा तो हमारा जो लेंथ है simplependulum का वो वेरी करेगा। हम इस लेक्चर में उसको भी कवर करेंगे, लेकिन पहले हम एक बेसिक simplependulum समझ रहे हैं। लॉन्ग, इनएक्सटेंसिबल हो और इसका मास नहीं हो, मासलेस हो, इसलिए हम इसको थ्रेड बोलते हैं। मासलेस क्यों होना चाहिए? क्योंकि अगर मास हुआ तो फिर इसका और इसका मास मिला के फिर हमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा, जिससे कि फिर लेंथ वेरी करेगी। तो हम मासलेस लेते हैं, लॉन्ग लेते हैं और इनएक्सटेंसिबल। एक्सटेंसिबल अगर होगा तो उसको भी हम इसमें लेक्चर में डिस्कस करेंगे। पहले हम इसके बेसिक पार्ट पे चलते हैं। तो इसके बेसिक पार्ट में अगर देखा जाए तो ये एक simplependulum है, एक सीलिंग से एक थ्रेड लटका दिया है और उसका एक बॉब उस पर हैंग किया गया है जिसका मास m है। अब ये बॉब जो है स्पेरिकल है, इसका एक सेंटर होगा। पूरा मास जो है बॉब का सेंटर पे वेरी करता है। तो इसके फिजिकल डायमेंशंस क्या होते हैं? सबसे पहले L यानी length of simple pendulum, length of simple pendulum, length of simple pendulum बहुत जरूरी है। आप इसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी से ये वाला डिस्टेंस होता है, ceiling to centre of gravity is called length. कई लोग यहां से लेंथ मेजर करते हैं, which is a wrong thing. आपको centre of gravity of the bob to the ceiling का जो पॉइंट है, पॉइंट ऑफ हैंगिंग, वहां से इसकी लेंथ मेजर करनी पड़ती है, जिसको हम बोलते हैं length of the simple pendulum. अब इस simplependulum को अगर मैं जरा सा डिस्टर्ब कर दूं, ये तो हुई उसकी पूरी इंक्वायरी। अब इसको जरा सा डिस्टर्ब करते हैं तो देखते हैं कौन कौन सी फोर्सेस अराइज हो जाएंगी। अगर मैं simplependulum को आ, थोड़ा सा इसको रब कर लेते हैं, अभी simplependulum को मैंने थोड़ा सा डिस्टर्ब किया, डिस्टर्ब मतलब थोड़ी सी फोर्स लगा के मैं इसको यहां ले आया, थोड़ा सा फोर्स लगा के मैंने इसमें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस कर दिया। मतलब simplependulum को मैंने ऐसे लिया, अब छोड़ दूंगा। जब मैं छोड़ूंगा तो पहले मैं इस पॉइंट पे फोर्सेस देखता हूं कौन कौन सी होंगी। एक तो उसकी वेट एक्ट करेगा क्योंकि because bob has a mass m। अब इस वेट के दो कंपोनेंट बनेंगे क्योंकि ये एंगल हमने लिया है theta. Theta is called the angular displacement. Theta को हम क्या बोलते हैं? Angular displacement. Angular displacement, क्योंकि मैंने जब पेंडुलम को मैं डिस्प्लेस किया तो it has covered an angle theta. अब मैं यहां देखता हूं तो मैं इसको मैचअप कर लेता हूं। ये थोड़ा सा कर्व होगा लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए स्ट्रेट लाइन बनाया हुआ है। तो आप देखेंगे ये भी एंगल थीटा आएगा, क्योंकि ये नब्बे डिग्री मैं एज्यूम कर रहा हूं तो ये नब्बे माइनस थीटा हो जाएगा, ये नब्बे है तो ये थीटा आ जाएगा। क्लियर है? तो इसके दो कंपोनेंट आएंगे, एक ये वाला और एक इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट। जो एंगल के अपोजिट होता है वो साइन कंपोनेंट होता है, ये वाला कंपोनेंट होगा एम जी कॉस थीटा। तो इसको दो कंपोनेंट में हमने डिवाइड कर दिया। अब इसके दो कंपोनेंट के बाद सिंस it is inextensible, क्योंकि ये थ्रेड एक्सटेंड नहीं हो सकता है, तो it will build a tension. Tension her point पर रहेगी, उसकी यहां पे भी रहेगी, यहां पे भी रहेगी। तो अब हमने देखा इसका फ्री डायग्राम अगर मैं ड्रॉ करूं तो मुझे क्या मिल रहा है, एक टेंशन आ रही है इधर, ये एम जी कॉस थीटा आ रहा है और ये आ रहा है m g sine theta. S H M में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि एस एच एम में एक रीस्टोरिंग फोर्स होती है। यहां पर अगर आप देखें तो m g sine theta is a restoring force. Why? Because it is acting towards the mean position. यही वो फोर्स का कंपोनेंट है जो पेंडुलम को वापस अपनी मीन पोजीशन की तरफ रिस्टोर करना चाह रहा है। This is the component. तो इस एम जी साइन थीटा क्या हो गया आपका? Restoring force. तो आपकी रिस्टोरिंग फोर्स आ गई एम जी साइन थीटा। एक एक चीज को आराम से डिटेल में करते हुए चलेंगे। तो रिस्टोरिंग फोर्स आ गई m g sine theta because it is acting towards the mean position and this force trying the pendulum to take towards the mean position. That's why it is equal uh, <clears throat> restoring forces.
अब अगर ये रीस्टोरिंग फोर्स है तो रीस्टोरिंग फोर्स का फॉर्मूला तो हमें पता है, minus m omega square into x. ये तो हमने एस एच एम जब डिस्कस किया था बेसिक लेक्चर में तब हमने डिस्कस कर लिया था। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर मिस किया हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक डाल दूंगा। तो रीस्टोरिंग फोर्स का फॉर्मूला होता है minus m omega square into x in S H M. तो रीस्टोरिंग फोर्स की जगह जब मैं एम जी साइन थीटा रखूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, m g sine theta is equal to minus sign मैं हटा रहा हूं अभी, because minus sign मैंने एस एच एम के पहले लेक्चर में बताया गया है कि minus sign just said that कि it act towards the mean position opposite to the motion of the body doing S H M. तो ये हो गया आपका m omega square into x. तो यहां पर आपको क्या मिला, g sine theta, m m cancel होने के बाद ओमेगा स्क्वायर एक्स। अब अगर यहां पर साइन थीटा की वैल्यू देखी जाए तो ये एक्स है, ये उसकी लेंथ है, लेंथ ऑफ the pendulum, और एक्स क्या है, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट। तो अगर मैं sine theta in this triangle में लगाऊं तो आपको क्या मिलेगा, sine theta equal to x upon L. Sine theta क्या होता है, अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। वैसे लिटिल कर्व होना चाहिए था बट मैंने इसको स्ट्रेट लाइन ले लिया है क्योंकि आपको अंडरस्टैंडिंग में क्लियर रहे। तो यहां पर अगर मैं साइन थीटा की जगह रखता हूं एक्स अपॉन एल तो मुझे क्या मिलता है, omega square x. X x cancel हो जाता है और मुझे ओमेगा का फॉर्मूला मिल जाता है under root of g upon L. This is the first formula we got for the angular frequency और एंगुलर वेलोसिटी, जो भी आप इसको कहना चाहें। ये आपका पहला फॉर्मूला आ गया omega equals to g under root of g upon L, which gives the angular frequency of pendulum doing S H M. अब हम सब जानते हैं कि ओमेगा का जो फॉर्मूला होता है, जो हमने पहले लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं, omega equal to two pi by capital T. Capital T is the time period of the oscillation of simple pendulum. तो अगर मैं ये फॉर्मूला यहां रख दूं ओमेगा की प्लेस पे टू पाई बाई टी, तो ओमेगा की प्लेस पे टू पाई बाई टी रखेगा और रीअरेंज करूंगा टर्म को तो मुझे timeperiod का फॉर्मूला मिल जाएगा two pi under root of L upon g. तो यहां पर हम लोगों ने पहले बेसिक सीखा, simplependulum है क्या, उस पर कौन कौन सी फोर्सेस लग रही हैं, और फिर हमने उनका यूज किया to derive the formula of angular frequency and time period of the simple pendulum. ठीक है, time period means one oscillation करने में वो कितना टाइम लेता है। Time period depends on the length and acceleration due to gravity. इन दोनों के चेंज होने से timeperiod change होगा।
तो वो डिस्कस हम लेटर सेक्शन में करेंगे। अब इसी चीज को अगर मैं दूसरे लिहाज से देखूं, if I see this thing from the other perspective, तो I will see that कि tension is balanced by m g cos theta. I can see that tension is balanced by m g cos theta. तो टेंशन मतलब क्या है? वो फोर्स जो स्ट्रिंग को टूटने नहीं देगी। कई बार आपको ऐसे न्यूमेरिकल मिलेंगे कि how much mass का बॉब हम इस पे हैंग कर सकते हैं इस थ्रेड पे कि वो टूटे नहीं, तो उसके लिए आपको ये जरूरत पड़ेगी, tension is equal to m g cos theta. तो देखिए यहां से आया है, tension is balanced by this component m g cos theta. तो एम जी कॉस थीटा का कंपोनेंट मैंने देख लिया। अब cos theta as the angle increases, cos theta component decreases. Cos theta angle जितना कम होता है उतना कॉस थीटा ज्यादा होता है। Lesser the angle more will be the cos theta component. तो लेसर एंगल के लिए अगर हम देखें मैक्सिमम वैल्यू कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, तो मैक्सिमम टेंशन जो बिल्ड कर सकते हैं आप वो होगा equal to m g when theta is equal to zero degree. और theta degree theta equal to zero degree कब होगा? जब वो मीन पोजीशन पे होगा। तो एक simplependulum पे, वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एक simplependulum पे मैक्सिमम टेंशन कब आएगी? When it is at mean position. सबसे ज्यादा टेंशन यहां पर आएगी। तो यहां पर अगर आपको टेंशन के न्यूमेरिकल आते हैं कि कितनी टेंशन पे ये ब्रेक हो जाएगा, तो आप ये वाला फंडा यूज करें उसका। क्लियर है? अब हम इसको, इसी डेरिवेशन को अब हम डिफरेंशियल की फॉर्म में करेंगे, क्योंकि अगर आप देखें जी मेन और neet के स्टूडेंट्स के लिए बहुत जरूरी है कि आप उसको डिफरेंशियल फॉर्म में भी देखें। तो डिफरेंशियल फॉर्म में लाने के लिए मैंने इसमें कॉन्सेप्ट लगाया रोटेशन का, क्योंकि it is rotating from mean position to extreme, extreme to mean, mean to extreme. The simplependulum is doing the simpleharmonicmotion. तो simplependulum जब ये रोटेट करेगा ऐसे ऐसे, तो किस किस पॉइंट के अराउंड रोटेट कर रहा है, हमें एक पॉइंट ऑफ पिवोट चूज करना पड़ता है। ये रहा वो पॉइंट पी, ये वो पॉइंट पी है जिसके अराउंड वो ऑसिलेशंस कर रहा है। अगर वो उसके अराउंड ऑसिलेशन कर रहा है तो ऑसिलेशन करने के लिए तो उसको टॉर्क लगता है। कोई भी ऑसिलेटिंग बॉडी हो, अगर वो ऑसिलेट कर रही है, एंगुलर मोशन कर रही है, तो एंगुलर मोशन में फोर्स की प्लेस पे कौन आ जाता है? टॉर्क। तो हमने देखा torque equal to I into alpha होता है।
I means the moment of inertia and alpha means the angular acceleration. ये टर्मिनोलॉजी आप जब आप ऑसिलेशंस को और लीनियर मोशंस को कॉरिलेट करते हो तब आपको मिलती है। तो हमने देखा कि पॉइंट P के पिवोट पे ये पेंडुलम ऑसिलेट्स कर रहा है, तो उसको कितना टॉर्क लगेगा, I into alpha. Torque का फॉर्मूला क्या होता है? Force into the perpendicular distance from the pivot. तो फोर्स जो उसको वापस रिस्टोर करना चाह रही है, and this is the perpendicular distance from the pivot, force और उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो m g sine theta is the responsible force into perpendicular distance, जो मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं ये नब्बे डिग्री पर है, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया। L is equal to I, I मतलब moment of inertia, mass into the distance का square from the point of pivot, जिसके अराउंड वो रोटेट कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है। तो मास है m और डिस्टेंस ऑफ पिवोट क्या है, वो भी L है, तो ये हो गया m L square. Alpha क्या होता है? एंगुलर एक्सिलरेशन, मतलब d square theta by d t square, क्योंकि theta is the angular displacement. तो यहां पे हम रखते हैं d square theta by d t square. ठीक है जी, यहां से हमें मिलेगी अपनी दूसरी इक्वेशन। अगर हम देखें तो ये माइनस साइन में लगाना भूल गया था। अब हम इसको उस साइड ट्रांसपोर्ट कर लेते हैं, m g sine theta into L. ये माइनस साइन में लगाना भूल गया था, जो मैंने अब इस पे इंट्रोड्यूस कर दिया है, because it is a restoring force, plus m L square into d square theta upon d t square equals to zero. अब हमने इस पूरी इक्वेशन को एम एल स्क्वायर से डिवाइड कर देते हैं। जैसे ही हम एम एल स्क्वायर से डिवाइड करेंगे इस पूरी इक्वेशन को, तो ये क्या हो जाएगा, एम और एल कट गया, g by L sine theta plus m L square से हमने डिवाइड किया है, तो ये बचा d square theta by d t square equals to zero. अगर आप यहां माइनस साइन इंट्रोड्यूस नहीं करते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, there is not any difference, यहां प्लस की जगह माइनस आ जाएगा। अब हमने देखा फॉर स्मॉल एंगल्स के लिए sine theta is equal to theta. अगर आपका एंगल बहुत स्मॉल है, ये कॉस के अपोजिट वर्क करता है, more the angle more the value of sine theta.
तो theta if is a very small तो we can replace sine theta from theta. तो g by L into theta plus d square theta by d t square is equal to zero is the differential equation of simplependulum doing simpleharmonicmotion. तो ये जो इक्वेशन आई है आपकी, ये ये है आपकी differential equation to define the simpleharmonicmotion of the simplependulum. <clears throat> अगर आप चाहें तो कई बार एक जी मेन का क्वेश्चन में ऐसी एक इक्वेशन बनाई गई थी और पूछा गया था क्या ये simpleharmonicmotion है, अगर if yes then calculate the time period. तो आपको बिल्कुल इस इक्वेशन को याद रखना है और इसी से डायरेक्टली कंपेयर करना है, तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आप इसी चीज को theta equal to theta naught into cos omega t plus phi लिख सकते हैं। ये बेसिक इक्वेशन है simpleharmonicmotion की जो यहां पर आ जाएगी। It is a basic equation of simpleharmonicmotion. तो हम ये डिफरेंशियल इक्वेशन हो गई, ये बेसिक इक्वेशन हो गई। Formulas are very important. आप अपने फॉर्मूलाज की एक अलग से शीट बनाया कीजिए। और फॉर्मूलाज अगर if I say formulas that means not only that formula which are the last result, formula in between important important results के, वो आप पूरी एक अपनी कॉपी बना के उसमें नोट डाउन किया कीजिए। ठीक है जी। तो ये आ गई हमारी डिफरेंशियल इक्वेशन। ये हम उसको सिंप्लीफाई simpleharmonicmotion में कर लिया, ये timeperiod आ गया, ये ओमेगा आ गया। हमने ये वाला कॉन्सेप्ट भी कर लिया कि if I consider it as a oscillatory motion, oscillatory motion तो है ही, उस पर्सपेक्टिव से अगर मैं कैलकुलेट करूंगा तो मैंने कैलकुलेट किया, डिस्प्लेसमेंट के थ्रू मैंने कैलकुलेट किया तो इस तरह कैलकुलेट किया। Is that clear? Okay. अब इसके बाद अब हम चलते हैं इसके डिफरेंट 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 एस्पेक्ट पे कि timeperiod आके डिपेंड किस पे करता है। फिर हम इसके डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चन करने के बाद फिर हम इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक बने रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, समझ में आ रहा है, तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। जैसे ही आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं तो उन लोगों के पास भी वीडियो पहुंचता है जिनको इसको देखना है और मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। It is a very tough task to rub the board.
तो हमने डिस्कस किया कि जो timeperiod है उसका फॉर्मूला क्या आया था अपना, T equal to two pi under root of L upon G। अब यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं time period of simple pendulum किस किस क्वांटिटी पर डिपेंड करता है एंड how it changes. तो सबसे पहले टू पाई तो कांस्टेंट है, ये फैक्टर तो कांस्टेंट हो गया। तो timeperiod अगर देखा जाए तो अंडर रूट ऑफ एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर रूट ऑफ जी के। ये दो फैक्टर्स हैं, फर्स्ट सेकंड, इन दो फैक्टर्स पे time period of simple pendulum depend करता है, length and acceleration due to gravity. सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं timeperiod का variation as per the length of the simple pendulum. सबसे पहली बात आप ये याद रखिएगा सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट कि जो लेंथ है simplependulum की वो हम मेजर करते हैं centre of gravity of the bob to the point of pivot. हम यहां से मेजर नहीं करते हैं, हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी से मेजर करते हैं। Because of this reason length changes. अब लेंथ के कई रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन लेते हैं। <clears throat> पहला रीजन से पहले मैं सिंपल मैथमेटिक्स बता देता हूं। अगर आपको बोला गया है कि लेंथ ट्वाइस हो गई है, लेंथ फोर टाइम्स हो गई है, तो you can directly derive the formula T one upon T two equal to L one upon L two. Value रखिए, आंसर आ जाएगा। पहले लेंथ एल थी, अब फोर टाइम्स है हो गई है। पहले टी टेंशन ले लीजिए, फिर टी टू ले लीजिए, इसको सॉल्व कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो पहले सिंपल क्वेश्चन इस पे भी बेस्ड होते हैं। फिर हम आते हैं वेरिएशन। तो सबसे पहला आता है वेरिएशन में swing. One person is swinging on the hang, जिसको हम बोलते हैं झूले पे झूल रहा है। पहले वो बैठा हुआ था, simplependulum की तरह एक्ट कर रहा है। अगर आप देखेंगे स्विंग जो होता है, it is a great practical example of simple pendulum. अब जब आप बैठे हुए हैं तो आपका पूरा वेट आपके सेंटर ऑफ ग्रेविटी पर है, ठीक है, आप बैठे हुए हैं। जैसे ही आप खड़े हो जाते हैं तो आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी राइज हो गई है, because your centre of gravity lies in in between your body. तो जैसे आप स्विंग को पहले बैठ के झूल रहे थे, जैसे ही आप उस पर खड़े हो जाते हैं तो आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी अप हो गई है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऊपर आने का मतलब होता है लेंथ का डिक्रीज हो जाना। और जैसे ही लेंथ डिक्रीज होती है तो ये तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो timeperiod decrease हो जाएगा। मतलब अब एक ऑसिलेशन करने में ज्यादा टाइम लगेगा, मोर टाइम, तो जल्दी जल्दी ऑसिलेशंस होंगे क्योंकि कम टाइम लग रहा है ना, उसी उतने ही टाइम में जो पहले लग रहा था उसमें ज्यादा ऑसिलेशंस होने लगेंगे। तो अगर कोई पर्सन स्विंग कर रहा है बैठ के, अगर वो खड़ा हो जाता है तो उसकी centre of gravity upper shift हो जाती है। Due to that length decreases, length decreases, timeperiod decreases. अब सेकेंड फैक्टर पे आते हैं। अगर आपके पास एक ऐसा पेंडुलम है, इसमें पानी भरा हुआ है, कोई भी फ्लूइड भरा हुआ है, पूरा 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 फ्लूइड भरा हुआ है। अब इसमें जब फ्लूइड भरा हुआ है और इसके डाउन में एक छोटा सा होल है, यहां से लिक्विड धीरे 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 एम्प्टी करता जा रहा है इस बॉब को। अब हमने देखा कि timeperiod पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इफेक्ट पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले इफेक्ट बिल्कुल पड़ेगा। क्यों? क्योंकि लेंथ जो हम मेजर करते हैं वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से मेजर करते हैं। अभी इसके अंदर फ्लूइड है, पूरा फिल है, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी अपनी प्लेस पर है। जैसे जैसे इसमें से, इस होल में से लिक्विड लीक होता जाएगा, इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होगी? किसी भी चीज की सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालने के लिए आपको याद रखना पड़ता है, डायरेक्टली डायगोनल खींचनी पड़ती है उनके वाटर फिलमेंट से। अब अगर मान लो पहले पूरा फिल था, यहां आ गया, अब यहां तक फिल रह गया, मतलब इतने में पानी है, तो आप देखोगे ये यहां आ जाएगा। ऐसे करते करते यहां तक पानी हुआ या यहां तक फ्लूइड हुआ, यहां से, मतलब इन the sense मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मान लो ये पानी, ये वो फ्लूइड है, तो आपको फ्लूइड की इस लेंथ से ये दो पॉइंट्स लेने हैं और डायगोनल खींच देनी है। तो आप देखेंगे centre of gravity shifting down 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 while the fluid is leaking from the base hole. तो जैसे ही डाउन शिफ्ट हो रहा है तो आपको दिखेगा कि लेंथ तो इंक्रीज हो रही है, अभी यहां था, अब यहां आ गया, यहां आ गया, यहां आ गया, तो length continuously increases which increases the time period. Time period ज्यादा लगेगा एक ऑसिलेशन करने के लिए, मतलब ऑसिलेशन स्लो हो गए हैं आपके। अगर ऑसिलेशन का timeperiod इंक्रीज हो गया है तो धीरे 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 जब ये पूरा एम्प्टी हो जाएगा, जब बॉब बिना फ्लूइड के बचेगा, तो उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी वापस सेंटर पे आ जाएगी। सेंटर ऑफ ग्रेविटी वापस सेंटर पे आ जाएगी, मतलब लेंथ को ओरिजिनल लेंथ पे आ गया है। वंस रिस्टोर होती है original length, time period original वापस आ जाता है। तो अगर ऐसा बॉब है जिसमें फ्लूइड कंटेंट है और उसके बेस पे एक होल है जिसमें से वो फ्लूइड लीक हो रहा है, तो स्टार्टिंग में due to the shifting of the centre of gravity downward, the time period due to increase in length, time period also increases. But once the whole fluid leaked, फिर वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी अपने सेंटर पे आ जाती है एंड timeperiod restore हो जाता है। क्लियर है? तो ये छोटी छोटी चीजों का आपको आ, फोकस करना है, क्योंकि न्यूमेरिकल में ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और एमसीक्यूज में जब पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए। थर्ड थिंग हम आते हैं इस पे, मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी इस लॉन्ग थ्रेड की। जो थ्रेड होता है जिससे पेंडुलम को हैंग किया जाता है वो इनएक्सटेंसिबल, जनरली हम उसको इनएक्सटेंसिबल ही एज्यूम करते हैं, but some time to make the numerical tough उसको एक्सटेंसिबल कर दिया जाता है। वो लिख के देंगे कि thread is an made up of the material which is extensible in nature, मतलब वो स्टैंड हो सकता है, स्ट्रेच हो सकता है। जैसे ही वो स्ट्रेच होगा due to the weight of the pendulum उसका लेंथ इंक्रीज हो जाएगा। स्ट्रेच क्यों होगा? क्योंकि उस पर आपने मास को हैंग किया हुआ है, मास उसको नीचे की तरफ फोर्स देगा अपने वेट के कारण। तो यहां पर कॉन्सेप्ट आ जाता है यंग्स मॉडुलस का। वाई क्या है? यंग्स मॉडुलस, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? Stress upon strain. जैसे ही कॉन्सेप्ट आया extensible due to the weight by pendulum, length change हो रही है because that thread is extensible in nature. तो एक्सटेंसिबल है तो हमारे को लीनियर डायमेंशन चेंज होंगे। Whenever linear dimension changes we have to introduce Young's modulus. Stress कौन दे रहा है उसको? simplependulum का मास, तो M G force upon area. Area मतलब cross sectional area of the thread. Strain क्या होता है? Change in dimension, let us take is del L upon original dimension, जो कि ऊपर चला जाएगा। Stress force upon area and strain means change in dimension upon original dimension, वो मैंने यहां रख दिए। अब मैं यहां से डेल एल अपॉन एल को कैलकुलेट करूंगा तो शिफ्टिंग करना पड़ेगी डेल एल अपॉन एल, तो मुझे क्या मिल जाएगा? M G upon A Y. ये मेरी पहली इक्वेशन आ गई M G upon A Y. तो यहां से मुझे मिला change in length upon original length. अब अगर इफेक्टिव लेंथ कैलकुलेट की जाएगी, अब लेंथ इंक्रीज हुई है तो इफेक्टिव लेंथ पहले एल थी, अब डेल एल, उसमें इंक्रीमेंट हो गया है, तो न्यू लेंथ और effective length is L plus del L. अगर मैं इसमें से एल कॉमन ले लेता हूं तो ये बचेगा one plus del L upon L.
One plus del L upon L मैं ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुका हूं, मैं उसकी वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट कर दूंगा, M G upon A Y, M G upon A Y, ठीक है। तो यहां पर ये मेरी इफेक्टिव लेंथ आ गई। तो अगर मैं अब कैलकुलेट करना चाह रहा हूं पीरियड, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, नया टाइम पीरियड के फॉर्मूले में two pi under root of L जो कि न्यू लेंथ है अपॉन जी, ये बन जाएगा मेरा formula for the time period of such a pendulum in which string और जो थ्रेड है वो एक्सटेंसिबल नेचर का है। तो मुझे ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। इस फॉर्मूले को थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। If M G upon A Y is lesser than one, then we have to expand it by binomial expansion. जैसे ही मैं इसको बाइनोमियल एक्सपेंशन से एक्सपेंड करूंगा तो under root of L upon G तो मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, one plus M G upon A Y की पावर क्या थी, half, because of the square root. When I break this by binomial I will get this. This is your final formula to calculate the uh, time period of the simple pendulum of inextensible string से उसको हैंग किया गया है। तो आप ये फॉर्मूला फिर यूज करेंगे। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट सेक्शन पे। तो अभी तक हमने जो बात किया वो ये किया कि टाइम पीरियड डिपेंडेंस चेक कर रहे हैं। तो हमने काफी केसेस डिस्कस किए to discuss about the time period dependent on the length of the simple pendulum. More precisely, if I say it is a uh, time period dependency on effective length, because the length is measured from the center of gravity of the bob to the point of pivot. Second factor भी है, अब हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि time period how it depends on acceleration due to gravity. It is inversely proportional to the square root of gravity.
More the gravity, lesser the time period, because they are inversely proportional. So if I say equator or poles पर, if I take the same pendulum, equator and poles, poles पे gravity का value is more than equator. If it is more than equator, that means time period at equator is more than at the poles of the same simple pendulum, just because acceleration due to gravity is differentiate, differentiating or different in poles and equator. It is more at poles and less at equator. So value of the G increases, time period decreases. That's why same simple pendulum, if I take from equator to poles, value of the G increases, same pendulum will show the decline in the time period. Same. <coughs> Second, और कैसे वेरी कर सकता है acceleration due to gravity? Gravitation के चैप्टर में आपने बहुत अच्छे से स्टडी किया होगा। Whenever we take any body from the earth to the higher altitude or to the under the earth, which we call depth, in both the cases the acceleration due to value decreases. Gravitation का याद है ना आपको ये? अगर मेरे पास ये अर्थ है, अगर मैं किसी बॉडी को अपर ले जा रहा हूं, एक एल्टीट्यूड पे ले जा रहा हूं एच, या फिर मैं उसको नीचे लेके आ रहा हूं at depth d, in either cases the value of the g decreases. In both of the cases the time g decreases, that means time period increases. Either you take it to the height or either you take it to the depth. In both the cases, where we should know g dash is equal to g into r upon r plus h the whole square. आपको इस g की जगह g dash की वैल्यू रख देनी है, ये हाइट पर है, और अगर डेप्थ की बात कर रहे हैं और हाइट पे भी एक और फॉर्मूला आता था, if we consider height is lesser than radius of the earth, तो सेम फॉर्मूला हमें क्या मिलता था, one minus two h upon r. तो आपको सिर्फ ये करना है कि इसी फॉर्मूले में g की जगह g dash लिख देना है और g dash की वैल्यू आप यहां से कैलकुलेट करके लिखेंगे, ठीक है। अगर वो किसी डेप्थ पे ले जा रहा है तो g dash क्या हो जाता है, g into one minus d upon r. In both the cases the value due to acceleration due to gravity decreases, which increases the time period of the simple pendulum. इसके बाद और g कैसे डिक्रीज हो सकता है आप मुझे जरूर बताएं, और क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जहां d decrease होता है। हमने डेप्थ पे ले गए, हाइट पर ले गए, पोल्स इक्वेटर को वेरी किया, और g कैसे डिक्रीज हो सकता है? G decrease होता है, अभी तक जो भी हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस यूज किया है वो एक स्टेबल था। स्टेबल मींस वो, सॉरी स्टेबल से ज्यादा अच्छा वर्ड है स्टैटिक, अभी वो मूव नहीं कर रहा है। लेकिन अगर हम इसी पेंडुलम को एक ऐसी बॉडी में, एक ऐसे फ्रेम में लगा दें जो कि मूविंग है, like lift, moving lift, either it going up और डाउन। सेकेंड थिंग, एक मूविंग व्हीकल में। अब हम ये दोनों इंपॉर्टेंट केस डिस्कस कर लेते हैं which is very important for the competitive exams. तो अगर आपका बॉडी पेंडुलम एक लिफ्ट में है, ये वो लिफ्ट है, इस लिफ्ट में है। First case, lift is moving upward with acceleration a, accelerating upward with acceleration a. Mind my words, lift ऊपर एक्सेलरेट हो रही है। Same if it retard with a but going downward, दोनों केसेस एक ही हैं, या तो वो ऊपर जा रही है एक्सेलरेट होता हुआ ए से, या फिर वो नीचे आ रही है रिटार्ड होता हुआ ए से। तो आपको जी डैश की वैल्यू क्या रखनी है, जी प्लस ए। ये हम कर चुके हैं जब हमने न्यूटन्स लॉ किए थे। M into G plus A हो जाता है in both the cases, because it is minus a, तो इसमें भी जी प्लस ए हो जाएगा। तो लिफ्ट अगर ऊपर जा रही है accelerating with the acceleration a और going downward with retardation a, both the case में g dash should be replaced by g plus a. Second case, if he is going upward with retardation a and is going downward with acceleration a, just opposite to it. First case में हमने क्या किया था, एक्सेलरेशन अपवर्ड है, मतलब lift is going upward with acceleration a, lift is going downward retardation a. अब हम सेकंड केस बिल्कुल उल्टा करेंगे, moving upward with retardation a and moving downward with acceleration a. In both the cases Newton's law says that g dash should be replaced by g minus a. Rest आप उस फॉर्मूला तो सेम ही रहने वाला है, t equal to two pi under root of L upon g. आपको g की वैल्यू रिप्लेस करनी है और यहां पर जो भी केसेस हो उसकी वैल्यू वहां पर सब्स्टिट्यूट करनी है। इन केसेस में लेंथ चेंज नहीं होती है। These are the cases solely responsible by change in acceleration due to gravity. तो लेंथ वही रखनी है, g की जो वैल्यू जो कंडीशन के अकॉर्डिंग आएगा वो आपको सब्स्टिट्यूट करनी है। अब मान लीजिए एक बहुत बड़ी ट्रॉली है, आ, मैं ट्राई करता हूं अच्छा फोटो बना लूं, लेकिन इतना अच्छा नहीं बना पाऊंगा, लेकिन आपको समझा जरूर दूंगा कि ये ट्रॉली है, ये ड्राइवर की सीट है, ये ड्राइवर बैठा हुआ है और ये ट्रॉली आगे जा रही है, moving forward with an acceleration of a. A trolley moving forward with an acceleration a. <clears throat> इसमें कोई simplependulum है। We all knows that Newton's law बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक दूसरे से कैसे इंटरकनेक्ट होते हैं। अब हमें यहां पर भी न्यूटन्स लॉ की जरूरत पड़ी, यहां पर भी पड़ेगी। थर्ड लॉ न्यूटन क्या बोलता है? Every action is an equal and opposite reaction for two different bodies. एक बॉडी है ट्रक, दूसरी बॉडी है pendulum. If truck is moving forward, action, truck will do reaction on pendulum. तो pendulum will experience the same acceleration but in the backward direction. Newton third law of motion, action का रिएक्शन जो पेंडुलम पे होगा, if vehicle is moving forward with an acceleration a, so pendulum will move backward with the same acceleration a. जैसे ही पेंडुलम बैकवर्ड चला जाएगा तो आप देखेंगे ये उसका डायग्राम है, ये लग रहा है लगा उस पे mass into acceleration. This reactionary force, this mass into acceleration is called reactionary force by because vehicle is moving forward and Newton third law आ जाता है इसमें। अब हम इसके दो पार्ट करेंगे टेंशन के। अगर ये अल्फा है तो ये नाइन्टी माइनस अल्फा होगा और ये अल्फा होगा ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। तो अगर ये अल्फा है तो ये टी कॉस अल्फा हो गया, ये टी साइन अल्फा हो गया। If we consider this as an equilibrium position, अगर इसी पोजीशन को इक्विलिब्रियम कंसीडर किया जाए तो what we got, T sin alpha is balanced by reactionary force due to the vehicle motion, and second thing T cos alpha is equal to balance by the weight of the simplependulum. If we have considered the equilibrium at this position, तो by the equilibrium सारी अपोजिट फोर्सेस इक्वल हो जाती हैं, तो मैंने सारी अपोजिट फोर्सेस को इक्वल कर दिया है। अब मेरा मैथमेटिक्स आ जाएगा, on dividing these two I will get tan alpha is equal to A upon G. तो यहां पर मुझे अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी tan inverse A upon G, कि वो कितना एंगुलर मोशन और कितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कवर करेगा वो आप यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। Alpha is the angular displacement due to the motion of the vehicle in the forward direction.
अब मुझे ये मिल गया। अब मैं ट्रिग्नोमेट्री यूज करूंगा। ट्रिग्नोमेट्री में एक फर्स्ट आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta equal to one. तो मैं इन दोनों के स्क्वायर को जब ऐड करूंगा और टी स्क्वायर कॉमन ले लूंगा तो अंदर क्या हो जाएगा, sine square alpha plus cos square alpha is equal to m square common a square plus g square. तो मैंने देखा अरे ये तो वन हो गया, sine square alpha plus cos square alpha, तो मेरी टेंशन की वैल्यू क्या आ गई, under root of a square plus g square. यहां से मैंने ये तो वन हो गया, T square equal to m square, तो टी स्क्वायर को उधर ट्रांसपोर्ट किया अंडर रूट में, तो एम स्क्वायर का अंडर रूट एम हो गया और a square plus g square का अंडर रूट ये आ गया मेरा टेंशन इन the string. अगर टेंशन इससे ज्यादा हुआ तो स्ट्रिंग टूट जाएगी। तो टेंशन इन the string आ गया मेरा ये, और यही टेंशन मेरा काम कर रहा है रिस्टोरिंग फोर्सेस का। तो अगर फोर्सेस देखी जाए तो यहां पर एक्सेलरेशन क्या वैल्यू आ जाएगी, मास हटा दो तो यह आ गया आपका new acceleration due to gravity. तो whenever a vehicle is moving forward with an acceleration a, the simple pendulum feels the reaction in the opposite direction this. तो उस केस में जो इफेक्टिव जी डैश आएगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो ये होगा। सेम इसी फॉर्मूले में जी डैश की जगह आप ये सब्स्टिट्यूट कर दें, वैल्यू निकाल लें। तो अभी तक हमने क्या क्या डिस्कस किया है। सबसे पहले timeperiod में डिपेंडेंस में हमने लेंथ पे कॉन्सेंट्रेट किया कि how can you change length. दो ही फैक्टर पे डिपेंड करता है, length and acceleration due to gravity. <clears throat> तो हमने पहले डिस्कस किया कि how it increases with the length और decreases with the acceleration due to gravity. तो we have made the discuss the several cases under the length. Swing में आदमी बैठ के स्विंग कर रहा है और जब वो खड़ा हो जाता है। सेकंड केस, कोई भी पेंडुलम में कोई फ्लूइड भरा हुआ है, filled with the fluid, and उसमें लीकेज पॉइंट है नीचे, फ्लूइड धीरे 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 नीचे जा रहा है। ये हमने डिस्कस किया था जब हम timeperiod को लेंथ से चेंज कर रहे थे। और जब हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का केस लिया तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में आपने और हाँ लिफ्ट का केस भी डिस्कस किया आ, और व्हीकल का भी डिस्कस किया। आप इक्वेटर पे ले गए, पोल पे ले गए, हाइट पे ले गए, डेप्थ पे ले गए। लिफ्ट के केस में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वेटलेसनेस कंडीशन आती है ना, जब लिफ्ट का वो ऊपर का वायर जिससे वो लिफ्ट चलती है अगर वो टूट जाए तो lift acceleration due to gravity, that is called the free fall. When lift is freely falling, time period will be equals to zero, क्योंकि वो इस केस में आ जाएगा।
Lift is accelerating downward with a equals to g, g minus g is zero, time period infinite हो जाएगा। Time period in that case will become infinite. I hope आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। नहीं आती हैं तो आप मुझे ज़रूर बताएं, मैं और इंपॉर्टेंट थिंग ऐड करूंगा या इन्हीं चीज़ों को और दूसरे तरीके से एक्सप्रेस करने की कोशिश करूंगा। मेरा ट्राई यही रहता है कि इतनी मेहनत जो हो रही है वो आप तक पहुंच जाए और आपको समझ में भी आए। कोई भी डाउट्स हो आप कभी भी पूछ सकते हैं। <clears throat> अब इस पे बेस्ड हम कुछ न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं, तो हमारा जो आज का सफ़र है वो यहीं, इस वीडियो का वो यहीं रुक जाएगा। सफ़र तो लंबा है, काफ़ी लंबा जाएगा <laughs> लेकिन अभी भी एक रिक्वेस्ट है, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें, so that you will get the notification for the new updates. तो मैं कुछ न्यूमेरिकल डिस्कस करने के लिए, मैंने न्यूमेरिकल पहले ही लिख रखे हैं, तो सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं ये छोटा वाला बेसिक है। एक बेसिक न्यूमेरिकल पहले ये डिस्कस करते हैं, फिर न्यूमेरिकल का स्टैंडर्ड बढ़ाते जाएंगे। अगर आप देखें तो न्यूमेरिकल अगर आपको read, find the the linear displacement x, x को क्या बोला गया है, linear displacement of a simple pendulum from its bob, from its mean position varies as this. तो ये तो एक simpleharmonicmotion की इक्वेशन दे दी गई है। फाइंड इट्स लेंथ, और हमें जी बोला गया पाई स्क्वायर यूज करें। It is a simple equation of simpleharmonicmotion, x equal to a sine omega t. If I compare both these equation, I will get omega is equal to zero point seven zero seven into pi. zero point seven zero seven into pi. और हमें कैलकुलेट करना है फाइंड इट्स लेंथ। ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, under root of g upon L. Simply substitute करनी रह गई ये वैल्यूज, आपको आंसर मिल जाएगा। तो कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन मिलते हैं आपको जिसमें आपको स्टैंडर्ड इक्वेशन उससे कंपेयर करके अपनी वैल्यूज का डेटा निकालना, एक्सट्रैक्ट करना है और उस डेटा में उसकी वैल्यूज रखनी है, फिर आपको कैलकुलेशन मिस्टेक्स ना हो ये ध्यान रखना। तो ओमेगा कितना हो गया, under root of g, g की जगह मुझे बोला गया है पाई स्क्वायर रख सकते हैं आप, upon L. L मुझे कैलकुलेट करना है। Oh, I forgot to put the value of, substitute the value of omega. Seven zero seven point seven zero seven is upon one upon root two. मैं अभी इसको पाई स्क्वायर को अंडर रूट में पाई क्यों नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि मैं स्क्वायरिंग बोथ the sides करूंगा तो मुझे मिल जाएगा pi square upon two equal to pi square upon L. Pi square pi square cut गया, टू मीटर मुझे लेंथ मिल गया। तो डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स होते हैं ये ये उस कैटेगरी में आते हैं जिसको आपको सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है स्टैंडर्ड, और इस इक्वेशन को कंपेयर किया और आपका काम आसानी से हो गया। इन न्यूमेरिकल में बस एक ही मिस्टेक्स हो सकती हैं, वो है आपकी कैलकुलेशन एरर। तो कैलकुलेशन एरर बिल्कुल मत कीजिए, you will get your answer correctly right. अब हम चलते हैं इसके सेकंड न्यूमेरिकल पे, थोड़ा सा डिफिकल्ट बनाते हैं चीजों को। ये एडवांस का, तो अब इस न्यूमेरिकल में हम देखते हैं, सबसे पहले हमने डेटा स्टोर कर लेना है। और कभी भी न्यूमेरिकल को, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल का एक बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट है कि कभी न्यूमेरिकल को एक इंस्टेंस में आप पूरा रीड नहीं करें, उसका एक एक फुल स्टॉप का सेंटेंस रीड करें, उससे डेटा या फिगर या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो भी आपको मिल रही है वो फटाफट नोट डाउन करें और माइंड में भी चलने दें, मेंटल कैलकुलेशंस। तो आपको न्यूमेरिकल और problem solving skill automatically enhance हो जाती है, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो चलिए वैसे ही करते हैं। एक simplependulum है ऑफ लेंथ एल का, install between two inclined walls, each making an angle alpha with the vertical. तो मुझे पहले फुल स्टॉप तक ये पता लग गया कि दो इंक्लाइंड वॉल्स हैं जो कि वर्टिकल से, वर्टिकल लाइन कौन सी होगी इसकी, ये वाली जहां पे पेंडुलम है वर्टिकल लाइन पे, और ये दोनों वॉल उससे अल्फा एंगल बना रही हैं। तो पहले फुल स्टॉप तक मैंने अपनी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर लिया। Oscillates with a maximum velocity u. That simple pendulum is oscillating with maximum velocity equals to u. मैं यहीं रुक गया अभी, मुझे पता है u equals to maximum velocity का फॉर्मूला क्या होता है, A omega. A is known as amplitude. उसके बाद क्या बोल रहा है, colliding elastically with the wall.
ये जब पेंडुलम ऑसिलेट करेगा बिटवीन the walls तो it collide with the walls but elastically. What it means elastically? Elastically means होता है ये अपनी काइनेटिक एनर्जी रिस्टोर कर लेगा, काइनेटिक एनर्जी का लॉस नहीं होगा। तो मतलब ये पेंडुलम का ऑसिलेशन कंटिन्यूअस चलता रहेगा, टकराएगा, काइनेटिक एनर्जी कहीं लॉस नहीं हुई। इलास्टिकली मतलब होता है kinetic energy is also conserve along with the linear momentum. Find the time period of oscillation. तो सबसे पहले तो हमें timeperiod find करना है। How alpha related to u, alpha and maximum velocity में हमें रिलेशन फाइंड करना है। अब इसकी पॉइंट ऑफ हिंट पे चलते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल में। पहले तो हमने डेटा एक्सट्रैक्ट कर लिया, अब स्टूडेंट सोचता है शुरू कैसे करें, तो हमें जो गिवन डेटा रहता है ना, that is the biggest hint, वहीं से हमें शुरू करना होता है। तो सबसे पहले तो मैक्सिमम वेलोसिटी पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, u equals to a omega. तो यहां पर हमें a की वैल्यू क्या मिल गई, पहले हम यहां पर ओमेगा की वैल्यू रख लेते हैं। Omega as we all know that in case of simple pendulum is under root of g upon L. तो यहां से a की वैल्यू मुझे क्या मिल जाएगी, u into L upon g under root. First equation मेरी आ गई, मैंने एम्पलीट्यूड फाइंड कर लिया। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल का पहला कॉन्सेप्ट तो how to read the numerical, how to extract the data. Second numeric second part है कि how to initiate and propagate the solving of the numerical, solution of the numerical. तो जो भी गिवन डेटा होता है वो आपको सबसे बड़ी हिंट होती है, उसको एक्सटेंड कीजिए। तो सबसे पहले मैंने u को एक्सटेंड किया, collision with the vertical walls elastically, that means एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट दिया है कि लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी आप कहीं पे भी माइंड में नहीं लेके आना है, लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी नहीं हो रहा है। तो हमें यही अकेला डेटा दे रखा है जिससे हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, और कोई डेटा नहीं है न्यूमेरिकल में। तो मेरे पास एम्पलीट्यूड आ गया है, लेकिन अगर मैं यहां देखूं तो ये मेरा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि उसके आगे तो बॉल से टकरा के फिर वापस आ जाएगा। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आप body upon pendulum can do in this case is A. If I apply sine alpha is equal to A upon L, जब ये पेंडुलम यहां पहुंचेगा तो ये उसका लेंथ हो जाएगा। For small angles alpha can be taken as, sine alpha can be taken as alpha only. तो मुझे अल्फा की वैल्यू मिल गई ए अपॉन एल। ये अल्फा अल्फा क्या कौन सा वाला है, maximum angle it can swept, क्योंकि वॉल से आगे वो नहीं जा सकता है। अब ये सारी इंफॉर्मेशन को मैं अपने एक simpleharmonicmotion की एक सिंपलेस्ट इक्वेशन होती है, स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है, theta equal to theta naught into omega t, इसमें सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। Alpha मैक्सिमम अल्फा कितना हो सकता है, अभी अभी हमने निकाला था ए अपॉन एल। ए की वैल्यू मुझे यहाँ मिली हुई है, तो पहले मैं ए को ही सिंप्लीफाई यहीं कर लेता हूँ ना। तो अल्फा क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू जब यहाँ रखूंगा U under root of L upon G into one upon L. जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एल को एल स्क्वायर करके अंडर ले लेंगे, एल एल कट जाएगा, तो अल्फा क्या आ जाएगा आपका U upon under root of L G, U upon under root of L G. Alpha मेरा कितना आ गया, अल्फा मतलब theta naught, U upon under root of L G. वो वैल्यू मैं यहां सब्सटीट्यूट कर देता हूं, U upon under root of L G sine omega की वैल्यू मुझे पता है simplependulum के केस में, इंटू टी। अब मुझे इस इक्वेशन को timeperiod को सब्जेक्ट बना के चेंज करना है। मैथमेटिक्स में होता है ना, सब्जेक्ट किसको बनाए, जिसकी ज़रूरत हो, जिसको कैलकुलेट करना हो। तो इसको सब्जेक्ट बनाने के लिए मैं सब कुछ लेफ्ट हैंड पे शिफ्ट कर देता हूँ। तो पहले ये शिफ्ट करूँगा तो ये हो जाएगा alpha under root L G upon U, फिर साइन जाएगा साइन इनवर्स में, फिर ये जाएगा L upon G under root में। तो ये मुझे मिल गया टाइम, इंस्टेंटेनियस टाइम का इक्वेशन मुझे आ गया। और ये टाइम कौन सा है, ये टाइम है एक एक्सट्रीम पोजीशन करने के लिए। तो टोटल timeperiod क्या हो जाएंगे, एक टी, दूसरा टी, तीसरा टी और फोर्थ टी। तो अगर देखा जाए तो time period is equal to four times T. तो यहां पर वैल्यू रख देता हूं मैं फोर इंटू timeperiod की under root of L upon G into sine inverse alpha root L G upon U. ये मेरा timeperiod आ गया जो मुझे सबसे पहले उसने कैलकुलेट करने के लिए बोला गया था। आप देख लीजिए मेरे पास सिर्फ एक ही डेटा था, उसी को मैंने एक्सप्लोर किया है और इस न्यूमेरिकल को मैं यहां तक ले आया। अब जो सेकंड थिंग वो पूछ रहा है अल्फा एंड you में रिलेशन। तो अल्फा एंड you में रिलेशन के लिए आपको पता है साइन इनवर्स की जो अंदर एंगल होता है उसका मैक्सिमा और मिनिमा क्या होता है, minus one to one, minus one alpha under root of L upon L G upon U. यहां से वो रिलेशन आपको इजीली मिल जाएगा कि इस वैल्यू को अगर माइनस वन और वन के ग्रेटेस्ट है तो आप यहां से इनका रिलेशन निकाल सकते हैं। अगर मैं ये कंसीडर करता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, alpha is always less than U upon under root of L G. Alpha हमेशा लेसर होगा U upon under root of L G, मतलब this is the maximum value alpha can attain. अगर ये वॉल नहीं होती तो alpha is the maximum value जहां तक वो ये कर सकता था। I hope आपको न्यूमेरिकल समझ में आए होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, उसकी कैपेबिलिटी कैसे इंक्रीज करें, कैसे न्यूमेरिकल को रीड करें, कैसे उसमें से डेटा एक्सट्रैक्ट करें, डेटा को माइंड में कैसे अपने चर्न करें, जिससे कि पता लगे कि हमें कहाँ से जाना है। तो सबसे पहली बात, न्यूमेरिकल को एक इंस्टेंस में मत पढ़िए, फुल स्टॉप तक पढ़िए, उसका डेटा एक्सट्रैक्ट कीजिए, either in terms of physical quantities, either in terms of diagrams, और दोनों है तो और अच्छी बात है। उसके बाद देखिए गिवन क्वांटिटीज या गिवन कंडीशंस क्या क्या हैं। जैसे यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी और इलास्टिसिटी था। इलास्टिसिटी का मतलब हमने देखा कि उसमें काइनेटिक एनर्जी लॉस का आपको कहीं कोई कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है, तो वो वहां पे यूटिलाइज हो गया। तो अब बचा मैक्सिमम वेलोसिटी, मैक्सिमम वेलोसिटी से ही पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व हो गया है। ठीक है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं और आप चाहते हैं मैं इस तरह से और अच्छे अच्छे वीडियो आपके सामने लेके आऊं, तो please like, share, subscribe and don't forget to press the bell icon. Thank you.